हलो नमस्ते वल्कम तो मैं चैनल आज बात करते हैं आइस्टेंट के कुछ इमेजिंग एंड इंटर्स्टिंग फैक्स के बारे में जैसे कि आप लोग देख रहे हो आइस्टेंट आटी कोशन आइस्टेंट के बीच में एक कंट्री है यह 18th largest आइलेंड है दुनिया में इसकी टैपिटल के नाम है रेयाविक जब आप देखते हैं इसकी कुछ इंटर्स्टिंग फैस्ट के बारे में आइस्टेंट को दि लैंड ओफ फायर और आइस्टेंट बोला जाता है कि कुछ देश की करीब 11 परसें ग्लेसियर से कवर है और साथी इस देश में बहुत सारे वॉलकानों भी हैं आइस्टेंट में बहुत सारे वॉलकानों में एक जो सबसे बड़ा वॉलकानों है उसका नाम है एय या फ्या, फ्लाय या कुदूल है, बहुती टफला में Blue Lagoon basically a hot tub है, यह एक man-made यानि एक artificial lake है जहाँ आपको steam देखनों कमेलेगा और इसका पानी बहुत hot भी होते हैं, जहाँ पे लोग आते हैं फ्रेश होते हैं जहाँ दोस्तों, आइसलेंड की कोई आर्मी ही नहीं है, इस देश में crime rate करीब 0% है अब सोचिए इंडिया जैसे देश में, जहाँ billions खर्च कर देते हैं अपनी security के लिए देश की वहाँ आइसलेंड में ऐसी कोई खर्चे की ज़र्योती नहीं पड़ती है इंपेक्ट, Global Peace Index के अनुसार ये देश नमबर वन है अब ये बात मुझे बहुत अचे लगी, अब सोचो आपको कोई ना good night और मर्चेंदानी की जरूरत है और ना कोई malaria की टेंशन, आइसलेंड के environment ये ऐसी है कि वहाँ पे कोई मस्क्यूटी नहीं है अब ये तो बहुत चोखाने वाले बात है, आइस्टियन की Capital Uyavik में एक पैनिस म्यूजियम है जहाँ पे करीब 200 अनिमेल इंक्लोडिंग हुमेंस के पैनिस रख रू है आइसलेंड में कोई train की सुपिता नहीं है, कोई railway नहीं है वहाँ पे, बहुत जादा लैंस्क्यम होने के कारण, और इस देश की करीब 60% जो लोग population है, वह आपनी राजदानी रे आविक में रहते हैं, जिसकी कारण railway की कोई ज़रू होती नहीं परते हैं, जिसकी कारण railway की इस देश में सबसे ज्यादा राighters और author थैं, तो इस देश में सबसे ज्यादा counselors और author थैं, और अचे में सबसे ज्यादा writers और author से, compare to other countries Northern lights, basically natural light six हैं, जो high latitude region में देखने को मिलता है आइस्तेंट के इलावा नौर्वे और आलासका में भी नौर्ट अनलाइस देखने को मिलते हैं यह सब चीजे आइस्तेंट को बहुत ही इंट्रेस्टिंग और अमेजिंग बनाती है यूनिक बनाती है बाकी सारे देशों से इलावा यूनिक बनाती है